हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक होंगे। फिर से लेके आ चुका हूँ नया रिक्रूटमेंट। फिर से आज इस वीडियो के अंदर बात करने वाला आप सभी लोगों के लिए नया जो रिक्रूटमेंट पब्लिश होने जा रहा है वह है रेलवे की तरफ से। Railway Recruitment 2023 में होने जा रहा है रिक्रूटमेंट की अपडेट, जिसमें आप लोग एप्लीकेशन कर सकते हो। आज इस वीडियो के अंदर उसी के ऊपर बात करने वाला हूँ। तो इस बार की रेलवे की तरफ से जितने भी रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा उसके ऊपर टीसी के ऊपर बहुत बड़ी एक रिक्रूटमेंट की अपडेट जारी हुआ है। एंड इसमें अगर आप एप्लीकेशन करना चाहते हो, जहाँ पे 14,500 वैकेंसीज रिक्रूटमेंट किया जाएगा। इसमें अगर आप लोग एप्लीकेशन करना चाहते हो 10th 12th पास कैंडिडेट को यहाँ पे हायरिंग किया जाएगा। तो इसके बारे में बात करने वाला हूँ, तो पूरा वीडियो लास्ट तक देखिएगा। अगर आप लोग इंटरेस्टेड है एंड एप्लीकेशन करना चाहते हो तो उसी के ऊपर रेलवे रिक्रूटमेंट की ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा वो बहुत जल्द जारी किया जाएगा। बट आप अभी जो है यहाँ पे अपडेट क्रिएट किया गया है जिसमें क्लियरली मेंशन किया जा रहा है कि रेलवे के अंदर इस बार की जो रिक्रूटमेंट है ये कुछ इस तरह से रखा गया है। अगर आप लोग एप्लीकेशन करना चाहते हो तो चलिए देख लेते हैं क्या है अपडेट। दोस्तों जैसे कि देख सकते हो मैंने यहाँ पे अपडेट लेके आ चुका हूँ, जिसमें क्लियरली मेंशन किया जा रहा है इंडियन रेलवे की तरफ से ग्रुप सी के ticket clerk, goods guard and station master के ऊपर रिक्रूटमेंट किया जा रहा है। इसमें आप लोग एप्लीकेशन कर सकते हो। एंड इन तीनों पोस्ट के ऊपर बेसिकली 14,500 वैकेंसीज भी निकल के आया है, जिसमें कोई भी कैंडिडेट अगर चाहते हैं वो लोग यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते। तो इसके ऊपर इसमें एप्लीकेशन करने के लिए आपको ऑनलाइन में एप्लीकेशन करने के लिए भी बुलाया जा रहा है कि यहाँ पे अगर कोई कैंडिडेट एप्लीकेशन करना चाहते हो तो आपको ऑनलाइन में एप्लीकेशन आपको भेजना होगा। तो ये भी एक क्राइटेरिया यहाँ पे मेंशन किया गया है। अगर कोई कैंडिडेट एप्लीकेशन करना चाहते हैं इसको भी आपको ध्यान में रखना होगा। और इसके साथ रेलवे की टीसी के जो रिक्रूटमेंट है 21 से 81,000 तक आपको सैलरी भी यहाँ पे मेंशन किया जा रहा है अगर कोई कैंडिडेट एप्लीकेशन करना चाहते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस की अगर बात किया जाए, यहाँ पे चारों स्टेप में जो है आपको सिलेक्शन किया जाएगा और आपको जो है एग्ज़ाम देना होगा। तो फर्स्ट जो सिलेक्शन प्रोसेस की जो मेन स्टेप यहाँ पे रखा गया वो है सीबीटी टेस्ट एंड उसके बाद है physical efficiency test, medical test and document verification, जो कि चारों के ऊपर आपको कम्प्लीटली क्वालिफाई होना पड़ेगा एंड then आप लोग you can get this job. तो आपको चारों में ही आपको क्वालिफिकेशन आप मतलब क्वालिफाई होना चाहिए। इसके लिए आपको प्रिपरेशन भी करना होगा अगर आप लोग एप्लीकेशन करना चाहते हो।
इसके बाद और क्या क्या अपडेट दिया गया है चलिए देख लेते हैं। अभी बात करने वाला हूँ एज क्राइटेरिया। तो बेसिकली यहाँ पे जहाँ पे आप लोग देख सकते हैं एज क्राइटेरिया की अगर बात किया जाए तो मिनिमम 18 से 30 इयर्स तक के कैंडिडेट यहाँ पे एप्लीकेशन करने के लिए बुलाया जा रहा है। यहाँ पे आपको एज रिलैक्सेशन भी आपको मिलेगा अगर एप्लीकेशन करना चाहते हो तो। आपको एज रिलैक्सेशन की अगर बात किया जाए 18 से 30 इयर्स तक आप लोग यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हो। और एज रिलैक्सेशन जो है SC ST के लिए 5 ईयर्स, OBC के लिए 3 इयर्स तक आपको एज रिलैक्सेशन मिलेगा। TC के लिए एप्लीकेशन करने के लिए आपको जो है 2023 में एप्लीकेशन करने के लिए 10th and 12th पास करने वाले ही एप्लीकेशन कर सकते हैं। एंड एप्लीकेशन आपको जैसे कि मैंने बताया ऑनलाइन में एप्लीकेशन आपको भेजना होगा। एंड इसमें एप्लीकेशन करने के लिए जो है आपका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म भी आपको मिल जाएगा, जिसमें आप लोग ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिलअप करना होगा। एंड ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिलअप करने के लिए आपके पास कुछ डॉक्यूमेंट होना चाहिए, जैसे कि आपका education qualification, caste certificate, voter card, Aadhaar card, सब कुछ लेके आपको फॉर्म को फिलअप करना होगा। And then you can submitted your application form. तो यही था आज की वीडियो। अगर पसंद आया लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए।